राजस्थान के जैसलमेर में कलेक्टर के तौर पर तैनाती के बाद से आएस टीना डाबी काफी सुर्खियों में रही। हालांकी अब उनकी बहन आएस रिया डाबी चर्चा में है। दरसल रिया डाबी को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। सूत्रों की माने तो रिया ने दो महीने पहली ही गुपचुप तरीके से शादी रचा ली है। जानकारी के अनुसार आएस रिया डाबी ने इसी साल अप्रेल में ही शादी रचा ली थी। उनके पती एक IPS अधिकारी है। रिया और उनके पती दोनों ही साल 2021 बैच के अधिकारी है। रिया ने IPS मनीश कुमार को अपना जीवन साथी बनाया है। IPS मनीश कुमार और रिया की शादी के बाद मनीश को शादी के आधार पर महराष्ट कैडर से राजस्थान कैडर में शिफ्ट किया गया। इसको लेकर ग्रिह मंत्राले की ओर से नोटिफिकेशन भी आ गया है। रिया डाबी भी राजस्थान में तैनात है। रिया डाबी राजस्थान के जैसलमेर की कलेक्टर तीना डाबी की छोटी बहन है। रिया खुद भी एक IAS अधिकारी है। और उनकी तैनाती राजस्थान के अलवर में असिस्टेन कलेक्टर के तौर पर हो रखी है। रिया भी 2021 बैच की IAS है। बता दे की रिया की बड़ी बहन तीना ने भी इसी साल दूसरी शादी की है। टीना अपने फैसलों से कई बार चर्चा में रही है। टीना ने IAS प्रदीप गावंडे से शादी की थी। हालाम की प्रदीप की ये पहली शादी थी। दोनों की उम्र में करीब 13 साल का अंतर है। 2021 के संग लोक सेवा आयोग UPSC के परीक्षा परिणाम में रिया ने ओल इंडिया में 15 रैंग हासल की थी। जबकि बड़ी बहन तीना डाबी ने UPSC परीक्षा 2016 में देश भर में नंबर एक रैंग हासल की थी। दोनों IAS बहनों को राजस्थान कैडर मिला है। मौजूदा समय में टीना जहां जैसल मेर जिले की जिलाधिकारी है। जबकि रिया अलवर में ACM के रूप में तैनात है। मीडिया रपोर्ट्स की माने तो रिया और मनीश ने अपनी व्यस्तता और सम्याभाव के चलते कोट नारज कर ली थी। अब आने वाले दिनों में दोनों के परिवार एक बड़ा marriage reception दे सकते हैं। इस समारों में शादी शुदा जोड़े के परिजन, दोस्त, रिष्टेदारों समेथ bureaucrates शामिल हो सकते हैं। यह कारेक्रम दिल्ली या फिर राजस्थान की किसी फेमस जगा पर आयोजित किया जा सकता है। गौर्टलब है कि रिया डावी भी बहुत खुबसुरग है। इसके साथ ही सोशल मीजिया पर काफी active रहती है। वह लगातार अपनी तस्वीरे शेर करते रहती है। पिछले दिनों एक तस्वीर के जरिये उन्होंने अपने प्यार को लेकर हिंट दिया था। उसके बाद से यह कयास लगाए जा रहे थे कि रिया डावी प्यार में है। बुन की शादी की खबरे आ गई है।